Hello friends, welcome to recipeana. मैं सौम्या सिंह। आज मैं झारखंड की बहुत ही फेमस dhuska recipe लेकर आई हूँ, जिसे aloo tamatar ki sabji के साथ खाया जाता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कप चावल, आधा कप चने की दाल, एक चौथाई कप उड़द की दाल, इसे मिक्स करते हैं और अच्छे से वॉश करते हैं। इसे हमें भिगो कर रखना है लगभग पाँच से छः घंटे के लिए, या आप इसे ओवरनाइट भी भिगो कर रख सकते हैं। तो अब हमें पानी हटा देना है और इन तीनों चीज़ों को हम मिक्सी के जार में डालेंगे। तो यहाँ हम इसे दो बार में पीसेंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालते हैं, दो हरी मिर्च, अदरक का टुकड़ा और इसे पीस लेते हैं। तो बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाना है। तो यहाँ मैंने इसे दो बार में पीसा है और एक ही बार मैंने अदरक और मिर्च डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो बैटर बहुत पतला नहीं होना चाहिए और बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। तो अब इसे हम दो घंटे के लिए ढक कर रख देते हैं और तब तक हम लोग आलू टमाटर की सब्जी बना लेते हैं। तो एक कुकर में हम डाल रहे हैं सरसों का तेल, जीरा, कटी हुई प्याज। प्याज को फ्राई करेंगे तो इसमें हरी मिर्च भी डाल दिया है, अदरक लहसुन, साथ में कटा हुआ टमाटर, हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार और इसे मिक्स कर लेते हैं। टमाटर गल गया है, कटे हुए आलू डाल रहे हैं। आलू को मैंने यहाँ बड़े पीसेस में काट कर डाला है। साथ में इसमें पानी डालेंगे और लगभग तीन से चार सीटी आने तक इसे पकाएंगे। तो पानी थोड़ा कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। यहाँ बैटर में हम डाल रहे हैं धनिया पाउडर, हल्दी, लाल मिर्च, चाट मसाला, साथ में नमक, थोड़ा सा हींग, अजवाइन और थोड़ा सा धनिया। इसे मिक्स कर लेते हैं। धुस्का बनाने के लिए बैटर बिल्कुल तैयार है। इसे हम डीप फ्राई करेंगे। तो तेल को मैंने गरम कर लिया है और अब हम कलछुल में बैटर लेते हैं। आपको जितना बड़ा बनाना हो उतना आप बैटर इसमें डालें एक बार में। तो कुछ इस तरह बनाना है, पूड़ी जैसा बनता है। और यहाँ मैं इसे डीप फ्राई कर रही हूँ। तो ऊपर से थोड़ा सा तेल डालेंगे इस तरह, जिससे ये फूल जाए और उसके बाद उलट पुलट के इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ जो धुस्का है कुछ इस तरह बनकर तैयार हो चुका है। अच्छे से फ्राई करना है, तेल अच्छा गर्म होना चाहिए और अच्छे से आपको फ्राई करना होगा। वैसे इस बैटर का चिल्ला भी बन सकता है। अगर वीडियो चाहिए यानी रेसिपी चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, तो आपके साथ इसके चिल्ले की रेसिपी मैं ज़रूर शेयर करूँगी। यहाँ जो सब्जी है ये भी देखिए कितनी बढ़िया दिख रही है। मैंने इसमें धनिया डाल दिया है और जो बड़े-बड़े आलू है ना, इसे मैंने इस तरह मैश कर दिया है। इसमें आप जो काला चना आता है उसे भी डाल सकते हैं, उससे भी ये सब्जी बहुत अच्छी बनती है। तो यहाँ जो aloo tamatar ki sabji है फटाफट बनी है, ये बिल्कुल तैयार है। तो इसे सर्व करते हैं और धुस्का भी बनकर बिल्कुल तैयार है। ये झारखंड की बहुत ही फेमस रेसिपी है, ज़्यादातर इसे ब्रेकफास्ट में खाया जाता है और बहुत ही अच्छा लगता है इसे खाने में। बिल्कुल आपको लगेगा कि कुछ आप नया खा रहे हैं, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा अगर आपने अभी तक इसे नहीं बनाया है। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी भी लगी। एक बार फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।